हलो स्टूडेंट्स, बच्छों, हम लोग बिल्कुल यह नहीं चाहते थे कि हम आपकी क्लास ओनलाइन करें, लेकिन क्या करेंगी, परिसितिया कुछ ऐसी आ गई है कि आपकी क्लास को ओनलाइन शिफ्ट करना पढ़ रहा है, ठीक है, कोई बात नहीं, ना आप इसमें कुछ कर सकते हैं, ना हम कुछ कर सकते हैं, प्रेर करें कि सब कुछ सामानने हो जाए, और दुबारा से हमारी क्लास वैसे ही चलनी स्टार्ट हो जाए, जैसे हमारी ओफलाइन मूड में क्लास चल रही थी, चलिए, कोई बात नहीं, अगर क्लास ओनलाइन भी चलेगी, तो हम इसे भी systematically class कराएंगे, बहुत अच्छे से class कराएंगे, जिससे कि आप लोगों को कोई परिशाने ना हो, तो पहले मैं आपको बता देता हूँ कि class हम किस तरीके से आप लोगों की कराएंगे, ठेक है, बिटा रोज 10 बजे या 11 बजे, आप लोगों के लाइफ आई लर्निंग जैसे अभी हमारी electrostatics चल रही ही, तो electrostatics में आज मैं आपको लेक्चर बताने वाला हूँ यह first lecture आप लोगों को वहां मिलेगा, ठेक है, वही नीचे एक study material का option है उस study material में, जिस material की मैं बात कर रहा था, classroom के अंदर की, हम आपको एक study material provide कराएंगे, वह study material आपको soft copy की form में वहां पर मिलेगा, जिसमें topic-wise अभी questions दिये गए है ठीक है, उस study material से आप अपने सारी problems को solve कर सकते हैं, ठीक है वीडियो में आपको lectures मिलेंगे बिटा, और study material में आपको आपका assignment मिलेगा वही एक test का option है, उस test के option में आपके regular basis पर weekly test होंगे वैसे तो हम उमीद करेंगे कि एक हफता ये पूरा system ना जाए, तना लंबा ना जाए जल्दे ही study सामानने हो जाएगी और आप उनलोगों को online class में आकर मिले और हम आपको offline पढ़ाएं, मतलब offline आकर मिले हम आपको offline पढ़ाएं ठीक है, हम लोगों ने live classes इसलिए नहीं रखी हैं बिटा क्योंकि live classes के बहुत सारे drawback है drawback ये है कि जिन लोगों के पास में internet connection अच्छा नहीं है वो लोग अच्छे से live class नहीं देख माएंगे, वहाँ blood vision होगा, sound break होकर आएगी आपको कभी दिखेगा, कभी नहीं दिखेगा, तो उसमें class लेने में आपको परिशानी होगी batches के videos में आपको कोई परिशानी नहीं होगी, बहुत अच्छे से आपको जीची समझाएगी अगर आप चाहते हैं कि speed बढ़ा कर पढ़ना चाहते हैं, तो वहीं एक option आएगा speed बढ़ाने का, speed बढ़ा कर आप अपने lecture को देख सकते हैं आप किसी चीज को skip करना चाहते हैं, तो वहीं से आप 10 second 10 second forward करके आप अपना अच्छे से lecture को देख सकते हैं तो यह सबी चीजे हमारी रहने वाली है, अच्छा, मैं यहां से अगर मैं physics की बात करूँ वैसे तो हम हर subject में यह काम कराने वाले हैं, physics में, daily आपके पास में बेटा call आएगी, आप call को receive करें और जो मैं आपको यहां पढ़ाने वाला हूँ, यही आप लोगों का homework है यह homework आपको अपने homework copy के अंदर भी करना है, classwork copy में भी करना है यहीं, classwork copy में तो आप अपने notes बनाएंगे, homework copy में भी आपको यह काम करना है और homework copy में यह काम आपका daily basis पर check होगा, through whatsapp video call ठीक है, तो अपने काम को पुरी तरीके से complete रखें, लापरवाही की कोई गुंजाईश नहीं है बिल्कुल आपरवाही ना करें, Saturday आप लोगों का test होगा और बहुत अच्छे तरीके से हम class को लेकर चलेंगे, सभी चीज़े को वैसे ही explain करेंगे जैसे हम आपको explain कर रहे थे, अगर online के कुछ drawback है, तो online के कुछ advantages भी है, कुछ फाइदे भी है फाइदे ये हैं कि offline में जो class आपने एक बार देख ली, उसे आप दुबारा नहीं देख पाएंगे लेकिन यहां क्या है कि आप एक class को कितने भी बार देख सकते हैं मान लिजे कि कोई topic आपका week रह गया, उसे आप दुबारा से देखना चाहते हैं, दुबारा से पढ़ना चाहते हैं तो बड़े आराम से आप अपने lectures में जाकर उन topics को दुबारा से देख सकते हैं ठीक है, तो life I learning application पर बहुत systematically तरीके से, बहुत अच्छे तरीके से आप लोगों की class चलेगी, आप अपनी class को enjoy करें, अपने notes को properly prepare करें, अपने study material की questions को solve करें और जो भी आपके doubts आते हैं, जब आपको daily basis पर call की जाएगी, तो अपने doubts को आप solve करें, ठीक है? ओके, चलिए, अभी हम अपनी class स्टार्ट करते हैं तो बेटा, last में, जहां हमने अपने topic को छोड़ा था, वो था state the limitation of Cullum's law यानि, एक छोटा सा question हमारे सामने ये आता है, कि बहीं Cullum's law की limitation क्या है? यानि, Cullum's law कहां जाकर fail हो जाता है? हमने Cullum's law पढ़ा सभी लोगोंने, आपने देखा Cullum's law क्या होता है? Cullum's law है, दो charges के बीच में force निकालने का formula, जिसकी value है हमारे पास में बिटा, ये है दो charges के बीच में force निकालने के लिए हम Cullum's law का use करेंगे और इसकी value है हमारे पास में ये 1 upon 4 pi epsilon naught Q1 into Q2 upon R square ये जो Cullum's law है, ये कहां जाकर fail हो जाएगा? तो सबसे पहले limitation Cullum's law के लिए ये है बिटा, कि जब भी 2 charge body motion करना start कर देती है जब भी 2 charge body motion करना start कर देती है और उनके जो बीच का gap है, मान लीजे कि 2 charge body है वो कुछ इस तरीके से motion कर रही है कि उनके बीच का जो gap है, वो लगातार तरीके से बढ़ रहा है like this, 2 charge body है वो एक दूसरे से पीछे की तरफ move कर रही है अगर वो एक दूसरे से पीछे की तरफ move करेंगी तो उनके जो बीच का gap है, वो दीरे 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 बढ़ता जाएगा यानि जब भी charge bodies motion करेंगी जब भी charge bodies motion करेंगी तभी आपका column slow हो जाएगा fail यानि column slow आपका काम नहीं करेगा सबसे पहली limitation तो यह है हमारे पास में दूसरी limitation हमारे पास में यह है कि column slow सिर्फ point charges के लिए ही possible है यानि जो charge बहुत छोटे होते हैं जो charge बहुत छोटे होते हैं point charge जो होते हैं column slow सिर्फ उनहीं के लिए काम करेगा जो बड़ी bodies होती हैं बहुत बड़ी bodies होती हैं उनके लिए column slow काम नहीं करता है यानि large scale पर column slow fail हो जाता है तो body आराम से रुकी हुई है उनके बीच में आप column slow apply करोगे तो बड़े प्यार से apply हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं आएगी लेकिन अगर उन्हीं दो bodies ने motion करना start कर दिया like this दोनों एक दूसरे से दूर जा रही है दोनों एक दूसरे के पास आ रही है उस condition में column slow काम नहीं करेगा तो एक तो motion करती भी bodies के लिए column slow काम नहीं करेगा एक दूसरा column slow सिर्फ छोटी bodies के लिए काम करता है बड़े scale पर यानि बड़ी bodies के लिए column slow काम नहीं करता है वैसे तो यहाँ दो ही limitation लिखी हुई है और आप लोगों को same to same यहाँ लिखी हुई नहीं है लेकिन फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ जब आप बहुत छोटे लेवल पर पहुँच जाते हैं बहुत छोटे लेवल का मतलब क्या है देखो atom के अंदर क्या होता है atom के अंदर बिल्कुल बीच ओ बीच nucleus होता है और nucleus के चारो तरफ कौन चकर लगाता है electron चकर लगाता है अगर हम nucleus के भी अंदर पहुच गए तो nucleus के अंदर मिलते हैं proton और neutrons बासमझ में आ रही है यानि जब दो particle के बीच की distance इससे कम हो जाती है जब दो particle के बीच की distance इतनी distance से कम हो जाती है 1.2 into 10 to the power minus के 15 meter से भी कम रह जाएगी दो particle के बीच का gap इतनी distance से भी कम रह जाएगा तब भी कुलम स्लो काम करना बंद कर देगा यानि कुल मिलाकर आपके सामने तीन limitation आ गई है बेटा पहली limitation motion करती हुई bodies के लिए कुलम स्लो applicable नहीं है दूसरी limitation कुलम स्लो सिर्फ छोटी bodies के लिए वैलिड है बड़ी bodies के लिए कुलम स्लो वैलिड नहीं है और third limitation अगर आप थोड़ा सा deeply level पर जाना चाहते हैं तो यह है कि जब दो particle के बीच का gap दो charge particle के बीच का gap इतनी distance से कम रह जाता है तब भी हमारा कुलम स्लो फेल हो जाता है तब भी हमारा कुलम स्लो काम नहीं करता है अब जिस बच्चे ने यह theory नहीं लिखी है अपनी copy के अंदर notes बना कर state the limitation of कुलम स्लो in electrostatics पहले question लिख लिजिए और उसके नीचे यह आप answer लिख लिजिए बेटा जल्दी से करिए फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे यह condition हमारे पास में रहेगी उमीद है कि आप हमारी बात को समझ गए होंगे कोई problem आप लोगों को नहीं होगी कुछ questions ऐसे हैं जो हम अपनी regular offline class में पढ़ चुके हैं और कुछ problem अभी इसके अंदर से बची हुई है जो बची हुई है पहले हम उन problems को discuss कर लेते हैं एक बार देखो बिटा जैसे हमारे पास में यह question मना if q1 into q2 is greater than of zero q1 into q2 greater than of zero अगर q1 q2 का जो product है वो zero से बढ़ा है तब आपको बताना है कि charges के बीच में जो force काम करेगा उस force का nature कैसा होगा very easy, बहुत आसान problem है देखो कैसे करेंगे पहले आप यह देखिए कि दो charges का product zero से बढ़ा कब हो सकता है बैं मैं यह कह सकता हूँ कि number one condition यह होगी मेरे सामने अगर q1 charge positive हो और q2 charge भी positive हो तो positive की multiply positive में अगर हम करेंगे तो इसका मतलब यह है कि q1 into q2 zero से बढ़ा आएगा क्योंकि positive की multiply positive में करेंगे तो positive ही आएगा और positive होता है zero से बढ़ा यानि दोनों charge अगर positive है तो उस case में q1 q2 हमारा zero से बढ़ा होगा उमीद है कि आप समझ रहे होगे second condition इसके अंदर क्या बन सकती है second condition इसके अंदर बनेगी यह एक charge है हमारे पास में negative दूसरा charge भी है बिटा हमारे पास में negative इस बार दोनों charge हमारे पास में negative है अब आप तेखो अगर मैं negative की multiply negative से करता हूँ इस negative की multiply इस negative से करता हूँ तो आप जानते हैं बहुत अच्छे तरीके से mathematics का बहुत ही basic law है negative की multiply negative में करेंगे तो positive आएगा इसका मतलब यह है अगर इसकी multiply इसमें करेंगे तो उस case में Q1 into Q2 हमारा 0 से बढ़ा आने वाला है यानि इस case में भी 0 से बढ़ा आने वाला है negative की multiply negative में करेंगे तो positive आएगा यानि Q1 Q2 0 से बड़ा है और यहां भी Q1 Q2 0 से बड़ा है अब आप यह देखे बेटा positive positive में कैसा force काम करता है repulsive category का force काम करता है negative negative में कैसा force काम करता है repulsive repulsive का मतलब यह है यह plus इस plus को repel करेगा ऐसे आप समझते हैं अच्छे दरीके से यह minus इस minus को repel करेगा कुछ इस तरीके से तो इन दोनों condition के अंदर जो force काम करेगा वो repulsive category का force काम करेगा तो question हमारे पास में हो गया है कि nature of force force का nature कैसा होगा हम कहेंगे भईया force का nature होगा repulsive दोनों condition के अंदर या इस situation के अंदर repulsive nature का force काम कर रहा होगा उमीद है कि आप लोगों को बात समझ आई हो जल्दी से आप question note करिए answer note करिए फिर हम लोग आगे बात करते हैं बचो online या offline class में बहुत फर्क नहीं पढ़ने वाला है अगर आप काम करने वाले बच्चे हैं और सभी चीज़ों को सुन सकते हैं और अच्छे तरीके से अपना लिख सकते हैं उन सभी चीज़ों को तो मुझे लगता नहीं कि कोई परिशानी आएगी और online class में आप लोगों को उल्टा मजा आने वाला है आप सभी चीज़े बहुत अच्छे तरीके से सीख पाएंगे बच्चों चलिए बटा next question की तरफ हम लोग पढ़ते हैं और देखते हैं कि next problem क्या है हमारे पास में अभी एक दो question और बचे हुए हैं बीच बीच में हम लोग discuss करते रहेंगे उन्हें देखो बटा ये है हमारे पास में next question क्या है problem आप लोग ज़रा देखें दियान से बिलकुल the electrostatic force सबसे पहला काम physics के अंदर physics समझ क्यों नहीं आती है क्योंकि हम उसके question को दियान से नहीं बढ़ते हैं सबसे पहला काम है कि 15 to 20 second 15-20 second question को बहुत धियान से बढ़ना है और बहुत धियान से पढ़कर उन सारी values को निकाल कर एक तरफ रख देना है जो हमें question से मिल रही है और फिट देखो कि इसमें calculate क्या करना है तभी आप question को अच्छे तरीकी से solve कर पाओगे बिटा देखो बहुत आसान problem है हमें कुछ ऐसा कहा गया है कि एक charge है अपने पास में 0.4 microcolum ओके बिटा दूसरा charge हमारे पास में यहाँ है और दूसरा charge है हमारे पास में minus 0.8 microcolum और इनके जो बीच में force काम कर रहा है तो सबसे पहले आप यह समझेए कि यह charge है positive और यह charge है negative force काम कर रहा है उसकी value है 0.2 newton इनके बीच में जो force काम कर रहा है न बेटा उसकी value है 0.2 newton ठेक है यह पूरी values हमें दे रखी है एक charge हमें यह दे रखा है एक charge यह दे रखा है इनके बीच के distance दे रखी है number one point हम लोगों से पुछा है what is the distance between two spares यानी r बताना है कितना होगा इनके बीच के distance कितनी होगी और यह पूरा काम air में perform हो रहा है चलिए column's law apply करते है बेटा column's law के according 9 into 10 की power 9 q1 q2 upon r square यह हमारा column's law है 1 upon 4 pi epsilon 0 q1 into q2 upon r square अब आप देखियो force हमें कितना given दिया गया है force हमें दिया गया है 0.2 यह होगया 9 into 10 की power 9 ठीक है first charge कितना है बेटा हमारे पास में first charge है 0.4 microcolum यानी 0.4 into 10 की power minus 6 second charge कितना है देखो second charge बले ही आपको negative दे रखा है लेकिन negative sign का use आपको formula में नहीं करना है ठीक है यहाँ आप रखेंगे 0.8 इसका मतलब है micro और micro का मतलब होता है 10 की power minus 6 उमीद है कि आप सभी लोग समझ रहे होंगे upon में आएगा हमारे पास में r square जो हमें यहाँ से करना है calculate r square हमें यहाँ से calculate करना है चलिए देखते हैं क्या value बनेगी r square को यहाँ ले जाते हैं r square is equal to 9 into 0.4 into 0.8 into 10 की power देखो यह plus 9 यह minus 6 यह minus 6 minus 6 minus 6 minus 12 minus 12 और plus 9 यानि minus 3 और upon में आगया हमारे पास में 0.2 उमीद है कि आप लोग समझ रहे होंगे अच्छे से कोई problem नहीं होगी अब आप देखो जब हम इसको इससे divide करेंगे तो divide करकर यह आएगा वेटा हमारे पास में 4 ठीक है यह point हम यहाँ से हटाएंगे तो यह लग जाएगा 10 की power minus 4 इधर से square हटाएंगे तो दूसरी तरफ जाकर लगेगा under root हमारे पास में answer रहने वाला है वो रहने वाला है 12 cm यानि दोनों square के जो बीच का gap होगा वो 12 cm होगा यह 10 की power minus 2 यह जो answer आया है यह meter में आया है अगर 10 की power minus 2 में यहाँ से हटा दूँगा तो यही answer आपको बन जाएगा cm में उमीद है कि आप हमारी बात को समझ पाए होंगे कि किस तरीके से हमने concept लगाया है यहाँ पर ठीक है अब हम बात करते हैं आगे और देखते हैं कि इसके second point में हम लोगों से क्या पूछा गया है देखे second point में हमारे पास में है what is the force on the second spare due to the first यानि second वाला spare first वाले spare के उपर कितना force लगा रहा है यह बहुत ही आसान है first वाला second वाले पर जितना apply करेगा बिल्कुल उतना ही force second वाला first वाले पर apply करेगा अब problem की language के हिसाब से देखें 0.2 newton का force पहले वाले ने दूसरे वाले पर apply किया है तो पका दूसरे वाला भी पहले वाले पर 0.2 newton ही apply करेगा यानि B point का जो answer हो गया है न हमारा हम यह कहेंगे कि दो charge है एक Q1 है एक Q2 है जितना force यह इस पर लगाएगा F बिल्कुल उतना ही force यह इस पर लगाएगा F अगर पहले वाले ने दूसरे वाले पर 0.2 newton apply किया है तो दूसरे वाला भी पहले वाले पर 0.2 newton ही apply करेगा तो इस question में एक तो हमने दोनों के बीच की distance निकाली है R और एक यह बताया है कि इनके बीच में कितने forces काम करेंगे ठेके? आप सबसे पहले वीडियो को pause करिए यह पूरा question note करिए अपनी copy में और फिर यह answer note करिए देन हम आगे बढ़ते हैं जल्दी से करिए बिटा उके उमीद है बिटा कि आप लोगों ने कर लिया होगा solve अब हम बढ़ते हैं आगे की तरफ और देखते हैं कि next question क्या होगा हमारे पास में मैंने आपसे कहा था कि मैं 15 यानि 15-16 question आपको कराऊंगा और इन 15 question को करने के बाद में आपको कोई doubt नहीं रहेगा कुलम्स law में आपके सभी doubt दूर जाएंगे बहुत अच्छे तरीके से आप कुलम्स law की हर प्रॉब्लम को बना पाएंगे हर एक प्रॉब्लम को देखो next question है हमारे पास में ये बिटा next question हमारे पास में ये है देखी problem क्या है check that the ratio ke square g m e m p is the dimension less look up a table of physical constant and determine the value of this ratio what does the ratio signify तीन बाते हमें इस question के अंदर बतानी है एक तो हमें प्रूफ करके बताना है कि ये जो value है आपके सामने बिटा ये dimension less है dimension less कोई dimension नहीं है फिर हमें इसकी value बतानी है कितनी होगी और फिर ये बताना है कि ये value क्या represent करेगी ठीक है आईए देखते हैं कि हमारे पास में proton ये है plus E और ये है इनके बीच का gap इसे हमने नाम दिया है R अब देखो होगा क्या ये जो minus E है ये attract होगा plus E की तरफ समझा रही ये बात और ये जो plus E है ये attract होगा minus E की तरफ और इनके जो बीच में force काम करेगा वो होगा electrostatic force minus E plus E की तरफ जाएगा plus E minus की तरफ जाएगा column slow के according और इनके बीच में इतना force काम करेगा और इस force की value होगी बेटा मैंने 1 upon 4 pi epsilon 0 को k मान लिया है 1 upon 4 pi epsilon 0 को हमने k let कर दिया है यहाँ k का मतलब dielectric constant से नहीं है बचो यहाँ हमने 1 upon 4 pi epsilon 0 को k माना है एक charge है E दूसरा charge है E यह हो गया E square और इनके बीच का gap हो गया R square यह हो गई हमारे पास में equation 1 उमीद है कि आपको समझाया हो कि किस तरीके से मैंने इनके बीच में column slow apply किया है capital K E square upon R square इतना electrostatic force इनके बीच में काम करने बाला है उमीद है कि आपको समझाया होगी बात अच्छा एक बात बताईए आप मुझे मैंने इनके बीच में electrostatic force तो निकाल दिया थोड़ा सा 11th का concept लगेगा वैसे तो आप बहुत होश्यार बच्चे हैं सभी के सभी समझ जाएंगे अच्छे तरीके से लेकिन बैर बता भी देता हूँ आप लोगों को एक बार बीटा, electron का जो mass होता है, वो इतना होता है m e और proton का जो mass होता है, वो इतना होता है m p और 11th class में हम लोगों ने एक chapter पढ़ा था जिसका नाम था gravitation उस gravitation के chapter के मुताबिक जो mass होते हैं ना mass ये हमेशा एक दूसरे को attract करते हैं Newton के law के मुताबिक मास के बीच में हमेशा attractive force काम करता है और उस gravitation के force की value है हमारे पास में Fg और उस gravitational force को निकालने का तरीका है Capital G एक particle का मास है हमारे पास में M E दूसरे particle का मास है हमारे पास में M P और नीचे हो गया R square यह हो गया equation second समझा रही बिटा बात यह हो गया electric force और यह हो गया gravitational force ठीक है अब हम एक काम करेंगे हम दोनो equations को आपस में divide करेंगे जब हम दोनो equations को आपस में divide करेंगे तो हमारे पास में बनेगा F E upon F G is equal to जब इसको इससे divide करेंगे तो यह R square से यह R square cancel out हो जाएगा आपके पास में बचेगा K E square upon G M E M P अब मुझे एक बात बदाइए बेटा यह क्या लिखा हुआ है force यह क्या लिखा हुआ है force force की dimension से force की dimension कड़ जाएगे cancel out हो जाएगे force की dimension क्या होती है आपके पास में MLT minus 2 नीचे भी क्या लिखा हुआ है force इसकी dimension क्या होगी आपके पास में MLT minus 2 यह भी force की dimension है यह भी force की dimension है अब force की dimension से force की dimension cancel out हो गई और लीजिये prove हो गया जब यह cancel out हो गई कि यह जो value है आपके सामने ये पूरी तरीके से dimension less है यानि एगर मैंने force को force से cancel out कर दिया dimension को dimension से cancel out कर दिया तो ये जो value आपके सामने आ रही है ये value पूरी तरीके से dimension less है ये value आपके सामने dimension less होने वाली है तो जो इस question के अंदर first part हमसे पूछा गया था कि prove करें dimension less है वो हमने प्रूव कर दिया है डाइमेंशल ऐसे अब आते हैं इस question के second part पर हमें इसकी value निकालनी है देखो कैसे निकालेंगे value यह जो k दिख रहा है ना भी टाप लोगों को इस k का मतलब है 1 upon 4 by epsilon 0 यानि 9 into 10 की power 9 मैं कह रहा हूँ कि यहां k का मतलब dielectric constant से नहीं है यहां k का मतलब बना पॉन 4 by epsilon 0 तो हम k की दिख रख देंगे 9 into 10 की power 9 उमीद है कि आप मेरी बात को समझ रहे होंगे अच्छा यह small e इसकी value है 1.6 into 10 की power minus के 19 का whole square अच्छा उसके नीचे है capital G capital G constant होता है उसकी value है 6.67 into 10 की power minus 11 अच्छा m e यानि electron का mass उसकी value है 9 into 10 की power minus 31 अच्छा उसके बाद में m p यानि proton का mass इसकी value है 1.67 into 10 की power minus के 27 जब आप इस पूरी value को solve करेंगे ना तो second part में जो हमसे पूछा गया था कि इसकी value बताइए क्या होगी वो value आप यहां से बता देंगे समझ में आरी बाद अब third part में हमसे यह पूछा है सिर्फ calculation है बेटा आप लोगों के लिए और ऐसे ऐसी calculation तो तुम्हें बहुत सारी लाखों करनी पड़ेंगी अभी ऐसे ऐसी calculation तो तो ऐसी calculation से डरना बिलकुल नहीं है आप solve करेंगे बिलकुल आराम से मैंने सभी values को आपके सामने लिख दिया है अब finally आप से यह पूछा है कि यह बताइए कि यह जो value यहां से निकल कर आएगी यह क्या signify करेगी यानि किस चीज को show करेगी तो पेटा यह इस बात को show करेगी कि electric force जो होता है वो gravitation force की comparison में बहुत ज़्यादा होता है इस बात को show करेगी electric force greater than of gravitational force जो electric force की value होगी वो gravitational force के comparison में कहीं ज़्यादा होगी तो first part में हमने prove कर दिया कि dimension less है क्योंकि उपर भी force है और नीचे भी force है cancel out हो जाएगा second part में हमने इसकी value निकाल कर दिखा दी और third part में हमने यहाँ बता दिया कि electric force gravitational force से ज़्यादा होने वाला है उमीद है कि आपको बात समझ आई हो सबसे पहले आप question note करिए और note करके फिर इसका answer मनाईए बड़ा अच्छा question है बचुम तो उमीद है कि आप लोगों ने कर लिया होगा problem आप लोगों को नहीं होगी यह question तो हम पहले ही solve कर चुके हैं कोई problem नहीं है यह question भी हम solve कर चुके है कि like bodies एक दूसरे को attract करती है यह question भी हम solve कर चुके है और यह question भी हमने solve कर लिया है अब आते हैं बेटा हम यहाँ पर ठीक है? देखिए problem क्या है मतलब अब level नहीं हलका सा rise हो गया है अब level हलका सा बढ़ गया है आपको चीजों पर और अच्छे तरीके से धियान देना पड़ेगा अगर आप questions बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले अपनी copy में आप questions लिख ले उसके बाद हम solve करना है start करते हैं देखिए problem क्या है बटा problem यह है two particle each having a mass of 5 gram and charge 10 की power minus के 7 कुलम हमने आपके सामने दो particle बना दिये बटा इस particle का mass भी है 5 gram और इस particle का mass भी है 5 gram ठीक है इस particle का जो charge है अपने पास में वो है 10 की power minus के 7 कुलम वो भी plus में है ठीक है और इस particle का charge है plus 10 की power minus के 7 कुलम उमीद है कि आप लोग समझ रहे हो stay in limiting equilibrium limiting equilibrium का मतलब मैं आपको अभी समझाओंगा क्या होता है दियान से ज़रा ठीक है on a horizontal table with a separation of 10 cm with a separation of 10 cm का मतलब यह है कि इनके जो बीच का gap है वो यह 10 cm है यह gap इनके बीच का 10 cm है ठीक है between them the coefficient of friction between each particle and the table is the same fine mu अचा पहले मुझे यह बताओ अगर इस पर भी positive charge है यहाँ पर दिख रहा होगा आपको और इस पर भी positive charge है तो यह दोनो positive एक दूसरे को क्या करेंगे repel करेंगे यह body इधर जाना चाहेगी और यह body इधर जाना चाहेगी और इनके बीच में इधर जो force काम करेगा वो भी F होगा और इधर जो force काम करेगा वो भी F होगा अगर दोनों body पर positive charge है तो दोनों body एक दूसरे से दूर जाना चाहेगी ऐसे दोनों body एक दूसरे से दूर जाना चाहेगी बात समझ में आ रही है आप लोगों को? बिल्कुल दियान से बात सुनिएगा रिपल्शन की वज़ा से दोनों बॉड़ी एक दूसरे से दूर जाना चाहेंगी अब आप एक काम करिए बेटा आप इन दोनों बॉड़ी में से कोई भी एक बॉड़ी पकड़ लीजिए मैंने ये वाली बॉड़ी पकड़ ली इन में से अच्छा मुझे ये बताईए ये वाली बॉड़ी कहां जाना चाहेगी ये वाली बॉड़ी इधर जाना चाहेगी तो किसी भी बोडी के मोशन को रोकने के लिए बोडी जिधर जाना चाहती है उसकी opposite direction में friction काम करता है अगर ये बोडी इधर जाना चाहेगी तो इस बोडी पर friction काम करेगा opposite direction में उमीद है कि आप लोग समझ रहे होंगे अगर repulsion की वज़ा से ये body इधर जाना चाहेगी तो इस पर friction काम करेगा इधर और अगर ये body इधर जाना चाहेगी तो इस पर friction काम करेगा इधर ये, ऐसे है, इस तरीके से friction काम करेगा दोनों body एक साथ लेने की कोई जरूत नहीं है कोई भी एक body आप ले लीजिए उम्मीद है कि आप मेरी बात को समझ रहे होंगे इस body पर electrostatic force तो काम कर रहा है इधर friction काम करेगा इधर अब देखो एक बड़ा सुंदर word उन्होंने use किया उन्होंने कहा limiting equilibrium limiting equilibrium limiting equilibrium का मतलब यह है कि ये body कहीं भी नहीं जा रही है यानि इस body के friction ने इस body को यहां रोक के रखा हुआ है body जाने की कोशिश तो कर रही है एक दूसरे से दूर लेकिन friction एक दूसरे से दूर जाने नहीं दे रहा है friction ने body को hold करके रखा है तो हम यह कह सकते है अगर ये body कहीं नहीं जा रही है तो इसका मतलब यह है कि जो friction वाला force है वो capital F वाले force के equal हो गया friction हमारा equal हो गया capital F के repulsion की वज़ा से ये body इधर जाना चाहेगी लेकिन friction इस body को इधर जाने नहीं दे रहा है इसे रोक के रखा है opposite direction में friction लगा कर body जिदर जाना चाहती है उसके opposite direction में friction काम करता है अब देखो पेटा friction को हम क्या लिख सकते है जो यहाँ surface के और body के बीच में friction का coefficient है वो है mu तो friction को हम लिख सकते है mu into normal reaction mu into normal reaction और यह हमारा equal हो गया है पेटा capital F के और capital F को हम लिख सकते है 9 into 10 की power 9 यानि 1 upon 4 pi epsilon 0 एक charge है 10 की power minus 7 दूसरा charge है 10 की power minus 7 और इनके बीच का gap है 10 centimeter यानि 10 into 10 की power minus 2 का whole square यह इनके बीच का gap है यह तो हो गई हमारे पास में friction की value और यह हो गई हमारे पास में capital F की value जो इनके बीच में electric force काम कर रहा है मुझे यहां से निकालना है बीटा mu मुझे यहां से mu निकालना है अब देखो mu कैसे निकलेगा यहां से यह जो capital N आपको दिख रहा है न इस capital N का formula होगा यहां mg mass into gravity कैसे देखो नीचे की दरब एक force काम करेगा जो कहलाएगा mass into gravity और उपर की तरब एक force काम करेगा ऐसे उपर की तरब एक force काम करेगा यह force कहलाएगा normal reaction देरे देरे आप सब को सीख जाएगे कोई दिक्कत नहीं होगी normal reaction mass into gravity को कर लेगा balance यहां पर तो यानि हम लिखेंगे mu mass mass into gravity N की जगा लिखेंगे mass into gravity mass की value है 5 gram अब gram को kg में बदलने के लिए 10 की power minus 3 और gravity की value 10 और यहां आगे आपने पास में 9 into 10 की power minus 7 और minus 7 minus के 14 minus के 14 और plus के 9 minus के 5 10 के square करेंगे 100 और यह होगे 10 की power minus 4 अब तो calculation है आगे और कुछ भी नहीं है simple तरीके से calculation करेंगे तो problem solve होगी आईए देखता है की कैसे करेंगे mu is equal to 9 into 10 की power minus 5 यह होगया 10 की power minus 2 उपर जाकर होगया plus 2 इसे ले जाते हैं नीचे यह होगया 5 into 10 की power minus 2 बास समझ में आरी बटा solve करेंगे हम लोग देखो क्या answer बनने वाला है यहां से बनेगा हमारे पास में answer यह minus 2 उपर जाएगा तो plus 2 हो जाएगा यानि plus 4 और minus 5 minus 1 यानि हमारे पास में answer बनेगा 0.9 divided by 5 यह हमारे mu की value होगी student आप 0.9 को 5 से divide करेंगे तो यही answer आएगा 0.18 यानि इतना friction coefficient हमारे पास में रहने वाला है अब आप देखें कि हमने concept क्या लगाया भाई दो body थी हमारे पास में दोनों के उपर positive charge है दोनों body एक दूसरे को repel कर रही है अगर दोनों body एक दूसरे को repel कर रही है तो यह body इधर जाना चाहेगी लेकिन यहां जो friction काम करेगा surface के उपर friction है यह friction इस body को इधर जाने से रोकेगा और friction काम करेगा इस direction में नीची की तरफ काम करेगा mass into gravity उपर की तरफ काम करेगा normal reaction अगर यह body जाना तो इधर चाहती है लेकिन friction ने रोक के रखा हुआ है इसका मतलब है कि capital F friction के equal हो गया opposite direction में जो काम करने वाले इधर की तरफ friction काम कर रहा है और body कहीं नहीं जा रही है इसका मतलब दोनों force आपस में equal है friction को हमने ये लिख दिया और n को हमने लिख दिया mass into gravity solve किया तो mu निकल गिया mu का मतलब है friction coefficient जो इस बात को show करता है कि surface कितना rough है surface की roughness को show करेगा बिटाई जल्दी जे note down करिए उमीद है कि आप इस problem को समझ गए होंगे सबसे पहले आप question note करिए और question note करने के बाद में पुरा answer note करिए ठीक है वीडियो को pause करके आप करेंगे और इस question की कम से कम 2-3 बार अपनी copy में आप practice करेंगे कि सर ये चीज़ समझ नहीं आई ये सी समझ नहीं आई इस तरीके से बहुत effective काम होने वाला है बिटा बहुत अच्छे तरीके से काम होगा परिशानी आपको नहीं होगी ओके देखे student बिटा next problem क्या है हमारे पास में आप अच्छे तरीके से देखेगा distance of 9 cm from each other is 16 dine अब देखो जैसे ही मैंने question को देखा तो मैंने देखा कि force की जो unit मुझे दे रखी है वो dine दे रखी है force की जो unit मुझे दे रखी है वो dine दे रखी है और force की जो unit है dine वो cgs unit है कौन सी unit है? cgs unit और आप याद रखेंगे बिटा यह है कमाल की बात सीखने वाली बात जो हर बच्चे से नहीं आती है यानि dine यहाँ पर है तो हम एकदम से समझ गए force की unit dine है इसका मतब cgs unit है और cgs unit में 1 upon 4 pi epsilon 0 की value 1 है अब समझते हैं उसने क्या दे रखा है the force between two point charges placed in a medium medium में रखा है यानि दो charge है हमारे पास में एक charge है q1 दूसरा charge है हमारे पास में q2 इनके बीच का जो gap है हमारे पास में वो है 9 cm बिटा समझ में आरी बात और यहाँ है medium medium का constant है k और इनके बीच में जो force काम कर रहा है वो है 16 dine 16 dine यह पहली condition है मेरे पास में तो मैं कहूंगा कुलम्स law के according जो force काम करेगा वो इतना काम करेगा 1 upon 4 pi epsilon 0 k q1 q2 देखो air में नहीं है इसलिए मैंने k का use किया है medium में है इसलिए k का use किया है अब आप देखो बिटा force की value हो गई 16 cgs system में इसकी value होती है 1 बिल्कुल दिहान लखना गबराना नहीं है इसकी value होती है 1 cgs system में साथ में हो गया हमारे पास में q1 q2 k की value हमें पता नहीं है r की value है हमारे पास में 9 cm cm को यहां मीटर में बदलने की जरूत नहीं है क्योंकि cgs system की बात हो रही है cgs में c का मतलब cm ही होता है तो 9 ही आप रखेंगे और 9 का square हो जाएगा 81 इसकी multiply आप यहां करेंगे तो यह हो जाएगा 16 into 81 is equal to q1 into q2 upon k यह हमारे पास में first sorry first equation आ गई बेटा यह हमारे पास में first equation आ गई उम्मीद है आप समझ रहे होंगे यह आप चाहो तो ऐसे लिख लो q1 into q2 is equal to 16 into 81 multiply by k equation number first ठीक है सही जगापर, सही फॉर्मूले का इस्तमाल सही वैल्यू का इस्तमाल ही physics है हमने 1 upon 4 pi epsilon not समझ गे cgs system की बात हो रही है यह तो 1 है medium है तो k है q1 एक charge हमने माल लिया है q1 दूसरा q2 और इनके बीच का gap है हमारे पास में कितना बिटा 9 और 9 का square करेंगे तो यह हो गया हमारे पास में 81 तो पहली equation हमारे पास में यह बन गई अब उसने हमें क्या कह रखाया गए देखो उसने हमें यह कहा on increasing one of the charge by 56 static column यह भी cgs unity होती है यानि एक charge को हमने q1 से बढ़ा कर q1 प्लस 56 कर दिया पहले जो charge q1 था ना उसे हमने 56 static column बढ़ा दिया और q1 से बढ़ा कर हमने उसे कर दिया q1 प्लस 56 दूसरे charge को हमने उतना ही रखा q2 ठीक है it is found that distance between the charges must be changed by 3 cm in order to keep the force between them same यानि अभी भी इनके बीच में medium है बिटा medium अभी भी है इनके बीच में medium का constant के हमने क्या किया हमने charge को बढ़ाया एक charge को 56 पढ़ा दिया और force को same रखने के लिए force को 16 dine ही रखने के लिए हमने इनके बीच के distance को 3 cm change कर दिया पहले 9 थी अब 12 cm कर दिया problem को सही तरीके से समझना ही physics है पहले एक charge q1 दूसरा charge q2 उनके बीच का gap k उनके बीच का medium k और distance थी 9 cm अब हमने क्या किया एक charge को 56 बढ़ा दिया force को हमें सेम रखना है पहले भी 16 dine काम कर रहा था अभे भी 16 dine काम करना चाहिए 16 dine काम करना चाहिए उसके लिए हमने उनके बीच का जो gap था 9 उसे 3 increase कर दिया यहने 12 कर दिया अब देखो क्या होगी force की value force हो गया बेटा हमारे पास में 16 1 upon 4 pi epsilon 0 की value हो गई 1 एक चार्ज हो गया हमारे पास में q1 plus 56 दूसरा चार्ज हो गया हमारे पास में q2 नीचे हो गया medium k और 12 का square हो गया हमारे पास में 144 यह condition बन गई उमीड है कि आप हमारी बात को समझ रहे होंगे कोई problem नहीं होगी 1 upon 4 pi epsilon 0 की value 1 cga system में एक चार्ज इतना होगी अब दूसरा चार्ज इतना है upon में k है और 12 का square करेंगे 144 चलिए देखते हैं आगे कैसे solve करेंगे इनकी multiply सरफ कर देते हैं तो यह हो जाएगा k into 144 into 16 is equal to q1 की multiply q2 में करेंगे तो यह हो जाएगा q1 q2 plus यह हो जाएगा q2 into 56 उमीद है कि आप हमारी बात को समझ पा रहे होंगे बिटा अब आप यह देखो कि q1 q2 की value क्या है हमारे पास में हमने first equation से q1 q2 की value यह निकाल रखी है यहां से यह value उठा कर यहां put कर दो तो यह हो गया हमारे पास में देखो धियान से यह हो गया अपने पास में 144 into 16 into k is equal to q1 q2 की देखा रखेंगे 81 into 16 into k plus q2 into 56 अब मेरे पास में तो space नहीं बचा है बिटा मैं उम्मीद करूँगा कि आप यहां से आगे से problem solve कर लेंगे कैसे इसको equal to से इदर ले कर जाएंगे इसमें से इसे minus करेंगे समझ मैंरी बात 56 से divide करेंगे तो q2 निकल जाएगा आप लोगों का उस q2 की value यहां से उठा कर यहां रखेंगे तो यहां से q1 आप लोगों को निकल जाएगा q2 भी निकल गया Q1 भी निकल गया कि दोनों के बीच में जो दोनों charges होने वाले हैं वो इतने होने वाले हैं इस value को equal to से इधर लेकर जाईए इस में से इसे minus कर देंगे और 56 से divide कर देंगे तो आपका Q2 निकल जाएगा और Q2 को उठाकर यहाँ put करेंगे तो Q1 निकल जाएगा इस तरीके से दोनों charges आपके calculate हो जाएगे Q1 भी और Q2 भी मैं चाहूँगा कि इस problem को आप complete अपने आप करें और किस तरीके से मैंने question solve किया है ध्यान रखें स्टार्टिंग में दो charge medium के distance 9 formula लगाया Q1 Q2 बन गया अगले वाली condition को समझना ही थोड़ा मुश्किल है उसने काया कि एक charge को आपने 56 बढ़ा दिया यह जो पहले Q1 था तो अब हो चुका है Q1 प्लस 56 दूसरा charge Q2 ही रहा उनके बीच का medium के ही रहा और distance को आपने 9 से 12 कर दिया force को सेम रखने के लिए पहले 416 था अब भी 416 है distance को 9 से 12 कर दिया अब यहाँ equation लगाई तो यह condition आ गई Q1 Q2 की जंगा रखेंगे यह वाली value जो मैंने निकाली थी यहाँ रखेंगे equal to से इधर ले कर जाएंगे 56 से divide करेंगे Q2 निकल जाएगा और Q2 को यहाँ रखेंगे तो Q1 निकल जाएगा ऐसे हम problem solve करेंगे बेटा तो आज की class में हमने कुछ questions आपको solve कराएं है जिनें आप लोगों को अपनी homework copy के अंदर repeat करना है class for copy में तो करना ही करना है homework copy में भी repeat करना है यह सारे questions आप लोगों के बेटा check किये जाएंगे मैंने आपको समझा दिया है कि किस तरीके से आपकी online class चलेगी इस तरीके से हम एक हफता दस दिन जब भी ये जब तक भी ये situation रहती है तब तक बिल्कुल आप लोगों की class ऐसे ही चलने वाली है इसके बाद में जैसे हिस्तिती सामानने हो जाएगी हम आपके class जबारा से online shift कर देंगे अच्छा अगर किसी बच्चे को फिर भी doubt रहता है तो वो एक समय लेकर पहले से time लेकर यहां institute पर आ सकता है अपने doubt क्लियर करने के लिए खाली physics में ही नहीं chemistry में, math में, biology में जिसमें भी उसे problem आ रही है पहले समय लेकर हमारे पास में आ जाए हमारे जो teacher है या जो हम है उनके doubts किलियर कर देंगे ठीके बटा चलिए अब आप लोगों से मिलेंगे next class के अंदर